पच्चीस चाइनीज़ को मारा उसने, पंजाब का जवान जिसको कहते हैं, नौजवान।
बिल्कुल।
इसने कहा, पंजाब की जवानी को आप बर्बाद करो, ये उठ ही ना पाए, पंजाब में खालिस्तान बन जाए, पंजाब हिंदुस्तान से टूट जाए, पंजाब का मिशन हमारा फेल हुआ।
बिल्कुल।
क्या किया उन्होंने? नार्को टेररिज्म फैला के हमारी पंजाब की जवानी तबाह कर दी। इनके मैं चैलेंज करके कहता हूं, आप उसको उकसाते थे, अरे दाऊद आ गया, दाऊद आ गया।
जी।
अब दाऊद अपनी जान बचाता फिरता, मोदी आ गया, मोदी आ गया, पता नहीं कहां से हमला करके मार देगा।
बिल्कुल।
वो इनको पकड़ेगा और ये अपने अधिकारी लगाएंगे जिनको कहेंगे इसको पकड़ो, इसकी इंटेरोगेशन करो, इसको डिमोरलाइज करो, इसको मेंटली टॉर्चर करो, इसके ऊपर पॉलिटिकल टेररिज्म फैलाओ, ये कमजोर हो जाए और उसके बाद तुम्हें बॉम्बे का कमिश्नर लगा देंगे।
जी, जी। बिल्कुल। वही हो रहा है सर। जी। जी। नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? आज आपके चैनल पे, सुमन पांडे चैनल पे जिस जिन गेस्ट को मैं लाने वाली हूँ उनके बारे में मैं जितना भी बोलूँ वो कम होगा, लेकिन उनके इंट्रोडक्शन में मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी। इनके ऊपर चौदह बार आतंकी हमले हो चुके हैं, चौदह बार। और इतना ही नहीं, आज के वक्त में सिर्फ एक ही टेररिज्म नहीं है, देश के आतंकवाद के खिलाफ आज भी लड़ रहे हैं। जब भी तीन कृषि बिल की बात आती है तो हमारे जहन में आते हैं, हमारे जहन में आता है कि तथाकथित किसान है, या हमारे जहन में खालिस्तानी आते हैं। लेकिन पंजाब खालिस्तान में तब्दील ना हो, पंजाब खालिस्तान में ना बदले, इसके लिए अपनी पूरी कोशिश में लगे हुए और इस उनका सबसे सर्वप्रथम लक्ष्य यही रहा है। इसके अलावा अगर मैं आपको इनके बारे में बताऊं तो इनके अपनों ने ही चौदह से अधिक बार इनको मौत के मुंह में धकेल दिया। आप आज के वक्त में All India Anti Terrorist Front के चेयरमैन हैं, आप फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं All India Indian Congress Youth के, यूथ इंडिया कांग्रेस के, बाय पीवी नरसिम्हा राव। और if I am not wrong, मैं आपको इनको बता दूं, आज नन अदर देन इन्हें जो बोला जाता है एक जिंदा शहीद की एक उपाधि खुद पीवी नरसिम्हा राव जी के द्वारा मिला। और ये क्यों मिला, ये सारी चीज़ें हम इनसे बात करेंगे। तो मैं इनसे आपको परिचय कराऊं, इनके बारे में आपको कुछ बताऊं। और कई ऐसे सवाल हैं जो हम नेशनल टेलीविज़न पे देखते हैं, आज के वक्त में हम सोशल मीडिया पे देखते हैं कि कश्मीर में पलायन हो रहा है, कहीं हमने देखा बॉलीवुड में नारकोटिक्स के इन्वॉल्वमेंट है, तो कई ऐसे मुद्दे हैं। आज हमने देखा कि किस तरीके से प्रधानमंत्री पहले रोम जाते हैं, इटली गए हैं, उसके अलावा उन्होंने स्कॉटलैंड में उन्हें देखा जा रहा है। पर क्यों ये पाँच दिवसीय दौरा तो हमने देखा कि आखिर ये हो क्यों रहे हैं, आखिर इसका मेन कारण क्या है। कई ऐसे सवाल है, अनसुलझे सवाल है, जिसके जवाब शायद मुझ तक और आप तक समझ पाना हमें बहुत मुश्किल है। और इस सही जवाब हमें सिर्फ और सिर्फ BITTA साहब से मिलेंगे। तो आइए हम स्वागत करते हैं आज जो हमारे बीच हैं एक जिंदा शहीद कहूँगी मैं M.S. BITTA साहब का। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर।
वंदे मातरम, वंदे
वंदे मातरम सर। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमें वक्त दिया।
नहीं,
सर सबसे पहले मेरा सवाल आपसे यही होगा कि शायद उस वक्त मैं नहीं थी, आज के युवा जनरेशन नहीं थी उस वक्त जब कश्मीर में हिंसा हुआ। कश्मीर में हमारे भाई बहनों को और हमारे माता पिताओं को अपने संपत्ति घर को छोड़कर पलायन करना पड़ा। आज फिर से एक 40 साल की एक सिख प्रिंसिपल को, एक टीचर को एक स्कूल के अंदर नाम और आईडी देख के मारा जाता है। आज उनको गोलियों से भुना जाता है। एक बिहार के रहने वाले एक वर्कर को कश्मीर में मार दिया जाता है क्योंकि वो एक अल्पसंख्यक नहीं है, एक हिंदू है। इस तरीके से पलायन हो रहा है। अथॉरिटी, सिस्टम, सरकार तो कहती है आप घर खाली मत करो, घर में रहो, सुरक्षित रहो, डरो मत। लेकिन जिस तरीके से हमारा इतिहास खून से रक्तरंजित है, इतिहास के पन्ने खून से सने हुए हैं हमारे अपनों के, तो क्या एक सरकार का सांत्वना काफी होगा? और कैसे देखते हैं आप इन सबको?
मैं मैं बताता हूँ।
जी।
पहली बात तो इतिहास के,
जी।
आज़ादी के टाइम के खूनी पन्नों के इतिहास को अगर फरोलें,
जी।
जब हमने भी जन्म नहीं लिया था, अगर पढ़े अपने बुजुर्गों से पूछें कि आज इतनी बड़ी कश्मीर की समस्या हुई क्यों, हमारे जवानों की शहादतें हुई क्यों, छब्बीस ग्यारह और पार्लियामेंट की घटना हुई क्यों, दिवाली के दिनों के अंदर हिंदुस्तान के कोने-कोने में ब्लास्ट, गोलियां रेलवे स्टेशनों के ऊपर चलते थे, वो हुए क्यों?
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
मातृभूमि के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून से सजे हुए तिरंगे झंडे का अपमानित हुआ क्यों? जवानों पे पत्थर फेंके क्यों? भारत मां को रुलाया क्यों? भारत मां की पीठ पे छुरे लगे क्यों?
बिल्कुल।
कश्मीरी नहीं, पाकिस्तान नहीं, हिंदुस्तान के उस वक्त के राजनीतिक जिम्मेदार लोग जो पावर में थे, जिन्होंने ये नहीं सोचा था कि जो आज हम कदम उठा रहे हैं, अगर उस वक्त ये कदम उठाया होता आज ऑक्यूपाई कश्मीर भी हिंदुस्तान के अंदर होता।
बिल्कुल।
हमारी उस वक्त सिख रेजिमेंट की जो फौज थी उनको रोका गया, वो तैयार थे, हमें हुक्म करो, हमें आदेश करो, ऑक्यूपाई कश्मीर भी हमारा, इनको खदेड़ देंगे। पर उस वक्त की नेताओं की गलत पॉलिसी ने हमें इतना रुला दिया, भारत माता को इतना रुला दिया, इतने जवानों की शहादत करा दी, इतने बहनों के सुहाग उजड़ गए, इतने बच्चे यतीम हुए, इतनी खून की नदियां बही।
बिल्कुल।
कि वो मातृभूमि रोती रही, कश्मीर के अंदर गोलियाँ चलती रही, बच्चे यतीम होते रहे। आखिर में मेरा बीजेपी से कोई लेना देना नहीं, मेरा मोदी जी से कोई लेना देना नहीं।
बिल्कुल।
मैं एक सोशल वर्क करता हूँ, पुराना कांग्रेसी हूँ।
जी।
मातृभूमि ने एक योद्धा दिया जिसका नाम नरेंद्र मोदी,
बिल्कुल।
आके 370 धारा हटा दी। कभी ज़िंदगी में हम सोच नहीं सकते थे
जी।
कि 70 साल की कैंसर की बीमारी को कोई योद्धा आएगा, भगवान का भेजा हुआ को फरिश्ता आएगा जो उखाड़ करके उसको फेंक देगा। हमने नहीं सोचा था। अगर 370 धारा हटी, पूरे देश में बम ब्लास्ट होंगे।
जी।
आपको पता जब राम जन्मभूमि के ऊपर जब बाबरी मस्जिद तो तोड़ा गया तो बॉम्बे के अंदर ब्लास्ट हुए।
जी। बिल्कुल।
तो ऐसे पूरे देश के कोने कोने में दुनिया के अंदर गोलियाँ चलेगी, बम ब्लास्ट होंगे, नफरत फैलाई जाएगी, दंगे फसाद होंगे।
बिल्कुल।
एक भी गोली नहीं चली, एक भी बम नहीं चला और 370 धारा की कैंसर की बीमारी को उखाड़ करके फेंक दिया और अमन शांति लाए।
नहीं चले। फेंक दिया। बिल्कुल।
जहाँ हमारे जवानों की शहादत होती थी।
जी।
क्या हुआ अब? अब रोज आतंकवादियों को ठोक ठोक के ठोक ठोक के मारते हैं, ना तिरंगे झंडे का अपमान होता, ना मातृभूमि का अपमान होता, ना जवानों की शहादत होती।
ठोक-ठोक के। बिल्कुल। जी।
हाँ, हमारे जवान पहले से बहुत कम शहीद नहीं होने चाहिए, मातृभूमि की रक्षा करते हुए शहीद होते हैं।
जी, जी। बिल्कुल।
अगर दो जवान शहीद होते हैं, अगर मेरी बहन प्रिंसिपल को सिख जो समुदाय थी उनको गोलियों से शहीद किया जाता है, टीचर को शहीद किया जाता है, डॉक्टर को शहीद किया जाता है, जवानों को शहीद किया जाता हो, तो उसके बदले में 20-20 आतंकवादियों को कुत्ते बिल्लियों की तरह जानवर जैसे मरे हुए सड़क पे घसीटते इस तरीके से मारा जाता है।
जी। जी। ढेर किया गया। जी। जी, जी, जी।
मैं आपसे सहमत हूँ, प्लान हो रहा है।
जी।
मैं गया कश्मीर के अंदर, श्रीनगर गया, परिवारों को मिला।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, आप मिलकर भी आए।
हाँ हाँ, अभी जम्मू भी मैं गया, मैं मिल के आया परिवारों को।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
पाकिस्तान अब बुखला चुका है।
पाकिस्तान में सर हिंदुओं के मंदिर तोड़े जा रहे हैं।
बिल्कुल मैं बता रहा हूँ, मैं बताऊँ, बिल्कुल पाकिस्तान बुखला चुका है कि कश्मीर का मुद्दा हाथ से निकल गया, कश्मीर के अंदर अमन शांति हो गया, कश्मीर के अंदर विकास हुआ, कश्मीर के अंदर डेवलपमेंट हुई, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री आने को तैयार बैठी है, गोलियाँ नहीं चल रही, तिरंगे झंडे का अपमान नहीं हो रहा।
बांग्लादेश में हमने देखा। जी। जी। जी।
जवानों की शहादत नहीं हो रही, हमारे इधर से भेजे हुए गुर्गों को मारा जा रहा है, गोलियों से भुना जा रहा है उनको, तो उसने एक ही रास्ता ढूंढा, इनोसेंट आदमी, मैं हूं, मेरे साथ सुरक्षा नहीं है, आपने है, आपके पास सुरक्षा नहीं है, हम सड़क पे जा रहे हैं, कोई निकल के गोली मार दे, तो उसको हम ये नहीं कह सकते कि सुरक्षा व्यवस्था की कमजोरी है।
जी। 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 जी।
सत्तर साल की कैंसर की बीमारी को उखाड़ के फेंकना और उन्होंने नया रास्ता अपना लिया कि इनोसेंट व्यक्ति को मार दो।
जी, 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 जी।
अब इतने लोग हैं वहां पे, उसको वक्त लगेगा, टाइम लगेगा और हालात को नॉर्मल करने के लिए।
जी। जी।
और एकदम हम मोदी जी के ऊपर अटैक करते हैं, देखो जी आपने 370 धारा हटाई, ये क्या हुआ? पूछने वालों को कहना चाहता हूं, क्या आप श्रीनगर में किसी शहीद परिवार के घर गए?
जी। जी।
क्या आप कश्मीर के अंदर लोगों को मिले?
बिल्कुल।
क्या आपने जवानों के बक्से उठा करके जब कड़क बर्फ बर्फ के अंदर वो जाते हैं सीमाओं की रक्षा करने के लिए, मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा करने, क्या आपने उनका साथ दिया?
बिल्कुल।
टीवी में डिबेट करने के लिए रुमाल निकाल करके, जैकेट पहन करके, मॉडलिंग जैसे कपड़े पहन करके बोलना बड़ा आसान होता है।
बिल्कुल।
प्लेन से उतर के कश्मीर के अंदर जाके, जैसे हम गए, मौत के कफन बांध करके वहां निकल के देखो,
जी। जी, जी।
तो ये चीजें अभी होंगी।
बिल्कुल।
पंजाब में कितनी मुश्किल से हमने आतंकवाद को समाप्त किया, अपने शरीर के हिस्से गवाए, छत्तीस हजार लोगों का खून बहा, छत्तीस हजार थोड़े नहीं होते, उसमें उन्नीस हजार हमारे हिंदू भाई थे।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
बड़ी मुश्किल से ठीक किया। अभी भी कई बार ऐसे हालात आते हैं, तो इतनी जल्दी उसका फैसला ले लेना कि प्लान हो रहा है, गोलियां चल रही हैं, क्या उन लोगों से मैं सवाल पूछना चाहता हूं, क्या हमारी सुरक्षा फोर्सेस कमजोर है? क्या हमारी सुरक्षा फोर्सेस मौत का कफन बांध करके कड़क सर्दी के अंदर मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा नहीं करती है?
जी। जी, जी।
अगर नहीं करती है तो मेरा चैलेंज, आओ मेरे से बहस करो, आप ही डिबेट पे बुला लो।
जी।
साथ तो देना नहीं, जवानों का साथ तो देना नहीं, उस योद्धे को कमजोर करना है।
बिल्कुल।
हमेशा नरेंद्र मोदी को कमजोर, मैं फिर कहूं मेरा बीजेपी से तल्लक नहीं, मेरे लिए प्रथम राष्ट्र है।
जी।
तेरा वैभव अमर है, मैं हम दिन चार रहे ना रहे।
जी, सर राष्ट्र वैभव के च की वजह से हमने देखा कि आपने किस तरीके से अपने अपने शरीर के अहम अंग भी अ, दान किए हैं।
देखो एक चीज सुनो,
जी।
ये जो शरीर है ना, ये मेरा बोनस है ना।
जी। जी।
चौदह बार हमलों से बचना, सत्तर लोग मेरे साथ शहीद होना, जवान शहीद होना, खून की नदियां बहती हुई देखनी, जवानों के सिर बम्बों से उतरे हुए देखने, अब मेरा जीवन बोनस है।
जी। जी।
मैं बोनस की जिंदगी जीता हूं और मेरे शरीर में दर्दें होती हैं, पर वो दर्दें मुझे फूलों की तरह लगती हैं।
जी। जी। क्या बात है! जी।
क्यों लगती हैं फूलों की तरह? को मेरा मातृभूमि पे एहसान नहीं, को मेरी राष्ट्र के लिए कुर्बानी नहीं। जिस दिन कुर्बानी और कह दूँगा, उस दिन मैं इस मिट्टी में कीड़े मकोड़े की तरह रुल जाऊँगा।
जी।
ये मेरा कर्तव्य है, ये मुझे मातृभूमि ने दिया है, मेरे भगवान ने दिया है, मैं उसको कर्तव्य को पूरा करता हूँ।
क्या बात है। जी।
और मुझे दर्दें वो फूलों की तरह लगती हैं, गुलाब के फूलों।
वहीं ज- जहाँ पे आपको दर्द फूलों की तरह लग रहा है और आप जिसे अपना कर्तव्य मान रहे हैं, वहीं पे हमने देखा कल तो न्यूजीलैंड और भारत की मैच हुए, न्यूजीलैंड जीत गई, भारत हार गए, लेकिन वहीं पे भारत पाकिस्तान के मैच में हमारे ही देशवासी, हिंदुस्तान में रहने वाले, दिल्ली वाले पटाखे फोड़ रहे हैं।
देखो दो बात, देखो दो बातें,
जी।
मैं कौन हूँ?
जी।
मुझे तो आप, आप तो खैर मुझे अगर अच्छी तरह समझते, मुझे पहले भारतीय कहेंगे फिर सिख कहेंगे, है ना?
जी जी।
प्रॉब्लम सबसे बड़ी हिंदुस्तान में ये है, मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मैं सिख हूँ, मैं ईसाई हूँ। सुभाष चंद्र बोस जी ने क्यों हिंदुस्तान की जंग जीती? आज़ाद हिंद फौज का गठन क्यों करना पड़ा?
जी।
इसलिए करना पड़ा, जब जर्मनी में गए थे, हिटलर को मिलने मिलने से मना कर दिया था, बड़ी मुश्किल से टाइम मिलता है। तो सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा क्यों हमसे नफरत करते हैं? कहता वो इतना बड़ा हिंदुस्तान, इतनी बड़ी शक्तिशाली मातृभूमि, जहाँ देवी देवताओं का गुरुओं का वास है, वहाँ को कहता मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, सिख हूँ, ईसाई हूँ, और एक छोटा सा देश आके यूके से आपके देश के ऊपर कब्जा कर लेता है, को हिंदुस्तानी कहने को तैयार नहीं।
बिल्कुल।
सुभाष चंद्र बोस जी आते हैं, उनको उनको गहरी चोट लगती है और आके एक फौज का गठन करते जिसका नाम होता है आज़ाद हिंद फौज, और नारा देते हैं, आप हमें खून दो हम आपको आज़ादी लेके देंगे।
आज़ाद हिंद फौज।
उसमें हिंदू भी होता है, मुसलमान भी होता है, सिख भी होता है, ईसाई भी होता है। जंग लड़ी जाती, जंग जीते, एक फौज का गठन होता है।
जी।
आज हम फिर उसी स्थिति पे खड़े हो गए।
जी।
आज़ादी तो सुभाष चंद्र बोस जी ने, भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, मंगल पांडे, इत्तफाकुल्ला खां, रानी झांसी, जलियांवाला बाग के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाइयों ने आज़ादी लेके दे दी। चंद्रशेखर आज़ाद, लाला लाजपत राय, शहीद आजम उधम सिंह जिसने जनरल डायर का बदला जाके यूके में लिया था, ठीक है।
जी। उधम सिंह जी, बिल्कुल।
पर उस आज़ादी के बाद, आज़ादी तो कोई एक हिंदू या सिख ने तो लेके नहीं दी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई ने लेके दी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और बचपन के हमारे नारे होते थे, भारत माँ के चार सिपाही, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। आज वो नारे कहाँ चले गए? आज से 25 साल पहले के इतिहासों को अगर खोलो, हर चौराहे पे हिंदुस्तान पे ये नारा होता था, भारत एक धर्म अनेक, भारत माँ के चार सिपाही, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई में पढ़ता था। और हम लिख के लगाते भी थे बचपन के अंदर।
आज वो नारे कहाँ चले गए?
सर लेकिन जहाँ वो नारे एक वक्त आज दिख नहीं रहे, वहीं पे हमें राकेश टिकैत जी ये कहते हुए नजर आते हैं कि आज तो भारत पाकिस्तान मैच भी आ रहा है तो उसका जिम्मेदार सरकार है।
देखो मेरी बात सुनो, उस पब्लिसिटी का भूखा, पब्लिसिटी का स्टंट, उसको तो मैं क्या कहूँ।
जी जी।
गंद है ना शहर का इकट्ठा हुआ, जैसे गाजीपुर में ऊपर पहाड़ है, गंद गंद होता है, सब शहर का गंदगी आ जाती है।
जी।
इसको इतना जाके अभी कह दो टिकैत जी आपकी इंटरव्यू लेनी है, इस गंद पे खड़े हो जाइए,
जी। जी।
वो इंटरव्यू दे देगा। इस वक्त उसकी हालत है, ठीक है ना।
जी।
अब जो इंसान खालिस्तान के जब नारे लगते हैं समर्थन करता है,
बिल्कुल।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून से बने तिरंगे झंडे लाल किला के अंदर जो पहला झंडा लाल बहादुर शास्त्री जी ने लहराया और नीचे खड़े थे बाबा साहब अंबेडकर, नीचे खड़े थे सरदार पटेल, नीचे पड़े थे लाल बहादुर शास्त्री।
जी जी।
जो जो नाम सामने लोगों के हैं मैं वो बताना, खड़े थे और सलामी दे रहे थे झंडे को।
जी।
उसके बाद सब तिरंगे झंडे की शुरुआत हुई। राष्ट्रपति भवन हो या सुप्रीम कोर्ट हो या पार्लियामेंट हो या कुछ सीएम का हाउस हो, तिरंगा झंडा ऊपर, हम उसके नीचे।
जी। जी। नीचे, बिल्कुल।
मातृभूमि के पहचान हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून से बना तिरंगा झंडा ऊपर।
ऊपर।
वो हमारा गुरु, वही हमारा भगवान, वही हमारा सब कुछ। और वाघा बॉर्डर की तरफ अगर आप देख लें, शाम को जाएं, तिरंगा झंडा लहरा रहा है और पाकिस्तान के लाहौर रावलपिंडी तक देखा जा रहा है लहराते हुए, और जवान किस तरीके से उसको अपने सीने पे लगाते हैं।
जी। जी जी।
मेरी कोठी में तिरंगा झंडा शाम को जवान सुबह लगाता है, शाम को उतार के सीने पे लगा के लेके जाता है।
बिल्कुल।
क्या कहते? यही हमारी रामायण, यही गुरु ग्रंथ साहब, यही हमारा ईसाई धर्म, यही हमारा मुस्लिम धर्म, सब कुछ इसी में समाया हुआ है।
बिल्कुल, क्या बात है।
उस तिरंगे झंडे का खुले तौर पे अपमान होता है और खालिस्तान के झंडों की बात होती है,
बिल्कुल। बिल्कुल।
कोई नहीं बोलता। और टिकैत साहब तिरंगे झंडे का अपमानित करने का सबसे बड़ा जिम्मेदार, जिसने कहा लाठी ले आओ, जिसने कहा कृपाने ले आओ, नहीं मैं पॉइंट की बात करूंगा।
बिल्कुल। हर बात पे कहते हैं बक्कल कस दूंगा, क्या है ये? जी जी।
उसने कहा, उसने उत्साहित किया।
जी।
आंदोलन टिकैत का नहीं था, आंदोलन किसका था?
बिल्कुल।
आंदोलन था पंजाब के किसानों का।
बिल्कुल।
टिकैत को इसलिए ले आए क्योंकि उसके पिताजी का नाम था बाबा टिकैत, जिसको आज भी हम सिर झुकाते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उस टिकैत के नाम को लेके भोले भाले लोगों ने बीच में बिठा लिया और वो इनका सारा कैप्चर करके आंदोलन यूपी में चला गया क्योंकि इसने चुनाव लड़ना था।
बिल्कुल।
ठीक, अब जब तिरंगे झंडे का मातृभूमि का अपमान होता है तो टिकैत कहाँ होता है?
जी।
टिकैत कहता है सरकार ने करा दिया। कौन सी ऐसी सरकार हो, कांग्रेस की हो, बीजेपी की हो, सीपीएम की हो, सीपीआई की हो, कौन सी ऐसी सरकार है?
जो 26 जनवरी के दिन
बिल्कुल।
तिरंगा झंडा इंडिया गेट के पास राष्ट्रपति लहराते हैं और दुनिया के एम्बेसडर वहाँ खड़े होते हैं और दुनिया का कोई ना कोई राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री आके देता है और उससे दो किलोमीटर की दूरी के अपने तिरंगे झंडे का अपमान जब होता है, क्या दुनिया को दिखाना चाहते हैं हमारे देश के अंदर ये कि हिंदुस्तान की सरकार कोई भी हो, कांग्रेस की हो या नरेंद्र मोदी की हो या किसी की हो, मुँह से कुछ भी बकवास कर देना, दुनिया के अंदर भयम फैलाना, हिंदुस्तान में नफरत है, हिंदुस्तान में गुंडागर्दी है, हिंदुस्तान में आतंकवाद है, हिंदुस्तान में खालिस्तान बनना चाहिए।
बिल्कुल। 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 जी। बिल्कुल।
तो कहाँ थे जी टिकैत? अब क्यों चर्चा बार बार टिकैत की करते हैं? अब क्यों हीरो बनाने की कोशिश करते हैं टिकैत को?
बिल्कुल।
जो कहता है इंडिया गेट के अंदर हम फ़सलें बो देंगे, इसकी ऐसी की तैसी। उस जगह पे जो फ़सलें बोएगा जहाँ शहीदों की अभी स्मारक बनाया गया नरेंद्र मोदी जी ने, आज तक किसी ने नहीं बनाया।
जी।
आजादी के बाद या आजादी से कुछ समय पहले जो भी जवानों ने कुर्बानी शहादत दी, जो भी हिंदुस्तान के अंदर राष्ट्रपति, दुनिया का प्रधानमंत्री, फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर आएगा, इंडिया गेट सलूट देगा और म्यूजियम में जाएगा, वहाँ फसल उगाएगा।
जी, जी, जी।
ये पहले हिंदुस्तान, पहले भारत माँ, उसके बाद BITTA, उसके बाद हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, फिर किसान।
बिल्कुल। बिल्कुल। क्या बात है सर! बिल्कुल।
ये कहना मैं किसान हूं, अरे हम किसान नहीं है क्या? क्या भारत माता को अकेला छोड़ देंगे क्या?
बिल्कुल।
अब किसान आंदोलन के अंदर पहले इंदिरा गांधी मार दी, अब नरेंद्र मोदी को मार देंगे।
बिल्कुल।
इमरान खान हमारा यार है, नरेंद्र मोदी हमारा दुश्मन है।
हुँ।
हमारे जवानों को रोज शहीद करने वाला इमरान खान आपका दोस्त हो गया।
हुँ।
नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के अंदर 370 धारा हटाने वाला और ये राम जन्मभूमि का निर्माण करने वाला, 500 साल का इतिहास, लाखों लोगों की कुर्बानी, शहादत, ना दंगा ना फसाद ना गोली, जय श्री राम करके उसका निर्माण कर दिया, कोई दंगा नहीं हुआ, उसको हम गाली देते। जिसने करतारपुर साहब में एक तरफ गोलियाँ चल रही सर्जिकल ऑपरेशन के ऊपर, जंग की तैयारी है, पर गुरु नानक देव जी के उस दिन के शुभ दिन के ऊपर उसने कहा रास्ता खुलेगा तो खुलेगा, गोलियाँ चलेगी चलाएँगे, पर गुरु नानक देव जी महाराज के रास्ते को चलाएँगे।
जी।
पहली बार खुला, हम उसको गाली देते हैं।
बिल्कुल।
हिंदुस्तान के अंदर किसान है, आप भी हैं, मैं भी हूँ, ये भी हैं, हर वर्ग का आदमी अपनी खून पसीने की कमाई से रोटी खाता है।
जी, बिल्कुल। कमाई खाता है, बिल्कुल।
वो कहाँ खड़ा है? मैं एक चीज का सवाल पूछना चाहता हूँ। तो टिकैत की चर्चा करना हमें छोड़नी चाहिए।
बिल्कुल।
अब क्रिकेट मैच के ऊपर कह दिया ये तो सरकार ने हरा दिया, तो इसका मतलब ये डफर है, डफर, खोते का दिमाग, इसको खोते का दिमाग भी अच्छा होता है, खोता भी अपने मालिक को देख के चुप कर जाता है।
जी। कुछ भी कह रहे हैं। जी।
इसका दिमाग खोते से भी ज्यादा डफर आदमी है, जिसने हमारे पंजाब में पूरी सिख कौम को बदनाम कर दिया। लखीमपुर में किसके कारण चार लोग चले गए दुनिया से इसकी गलती के कारण।
बिल्कुल। जी।
लाल किला के अंदर तिरंगे झंडे का अपमान किसके कारण हुआ? इसके कारण।
राकेश टिकैत, बिल्कुल।
लखबीर सिंह को भी निहंग सिंहों ने कत्लेआम किया, कौन है जिम्मेदार? ये जिम्मेदार।
अभी ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे हैं वो लखबीर सिंह का।
नहीं भाई, जिसने भड़काऊ भाषण दिया वही जिम्मेदार है, क्यों नहीं रोका?
जी, जी, जी। बिल्कुल।
मैं भी यूथ कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहा, मिनिस्टर रहा, लाखों की रैलियां की।
जी, जी। जी।
ममता बनर्जी मेरी स्टेट प्रेसिडेंट थी, अशोक चौहान मेरा स्टेट प्रेसिडेंट, दो दो चीफ मिनिस्टर रहे, लाखों की रैलियां करते थे, चार लाख, तीन लाख, पीएम जाता था चार लाख, मैं जाता था एक लाख, दो लाख।
जी। बिल्कुल।
यह लाल किला में रैली की मैंने कही।
जी, बिल्कुल।
मुझे बताइए, मेरी रैली में तो कोई ऐसा नहीं मैंने सुना किसी ने किसी से ढाबे से खाना खाया हो, स्टेशन से चाय पियो, पैसे ना दिए हों।
जी, बिल्कुल।
हर चीज की रिपोर्ट होती थी, ना कंप्यूटर होता था, ना लैपटॉप होता, ना फोन होते थे।
उस वक़्त कुछ भी नहीं था सर।
ठीक, दिमाग चलता था, आदमियों की ड्यूटी होती थी, कोई दंगा फसाद नहीं होता था, किसी को परेशान नहीं करता था।
बिल्कुल। जी।
मैं अकेली अपनी बात नहीं कर रहा, मैं बीजेपी भी करता हूँ, कांग्रेस भी करता हूँ, समाजवादी की भी करता हूँ, सीपीएम की भी करता हूँ, सीपीएम, सबकी पार्टियों में जो जो रैली आज भी होती है, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या कोई दंगा फसाद हुआ?
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
सब पॉलिटिकल पार्टियों को क्लीन क्लीन चिट मैं तो नहीं दे सकता, जो मेरा अनुभव कहता है।
बिल्कुल भी नहीं सर। बिल्कुल।
तो इनकी जिम्मेदारी कोई नहीं। भीड़ बुला लो, अरे भीड़ में कौन आए देख तो लो। क्या लंदन से पन्नू ने पैसा तो नहीं भेजा खालिस्तानियों ने खालिस्तान में नारे लगाने के लिए?
जी। जी।
क्या उनकी फंडिंग तो नहीं आ रही? आपने कभी देखा उसको? हो गया काम, कैप्चर हो गया।
जी, जी।
खालिस्तानियों ने कहा खालिस्तान तुम्हारी ऐसी की तैसी, खालिस्तान ना बना था ना बनने देंगे। पर किसान आंदोलन की बात है तो किसान आंदोलन की बात होनी चाहिए, पर उसके ऊपर टिकैत, अब टिकैत की अभी इंटरव्यू कोई भी देखो, पीछे उसके पिताजी की तस्वीर है, बाबा साहब टिकैत।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
आंदोलन शुरू किया था पंजाब के किसानों ने, उनका कोई नामो निशान नहीं, उन्होंने तो ऐसे ही बुला लिया जैसे हम लोगों को बुला लेते हैं।
जी। कहीं नहीं है, बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल, बिल्कुल।
फंक्शन कोई, मेहनत कोई, संघर्ष कोई, क्रांति कोई, और चला गया BITTA.
क्रेडिट कोई और ले जा रहा है। जी।
और बिट्टे ने चार भाषण दे दिए, लोगों ने बल्ले बल्ले कर दी, आंदोलन मैंने कैप्चर कर लिया।
जी, बिल्कुल।
ये हालत इसकी। अरे पीछे टिकैत जी की फोटो लगाओ, पर पीछे पंजाब किसान आंदोलन का जो भी था राजेवाल साहब, उनकी तस्वीर लगा दो।
जी। बिल्कुल।
तो मानो भी उनका ये एक चालाक आदमी है, ये चुनाव लड़ना चाहता है, पहले भी जमानत जब्त करा चुका है इसका।
बिल्कुल। यूपी चुनाव में आना चाहते हैं, बिल्कुल।
पर
सर वहीं पे हम इस बार अभी हमने देखा कि 5 दिवसीय दौरे पे हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले रोम, इटली गए हैं, अभी स्कॉटलैंड गए हैं, तो क्या पूरे इस 5 दिवसीय दौरे का क्या वजह है? इस पर आप थोड़ा प्रकाश डालिए हमारे व्यूअर्स के लिए।
देखो, मुझे सरकार की कोई पॉलिसी का पता नहीं, जो मैं देखता हूँ, हम आज से काफ़ी वर्ष पहले यहाँ बाढ़ आई, यहाँ गोलियाँ चली, बड़े बड़े ऑपरेशन हुए, यहाँ कोरोना भी आया, हज़ारों लोग हमारे यार दोस्त चले गए।
जी। जी। जी।
तो हम सुना भी करते थे तो कहीं हाँ में हाँ भी मिलाया करते थे कि हमारे प्रधानमंत्री जी तो बाहर ही रहते हैं, ये बाढ़ आ गई, ये भूखमरी आ गई, प्रधानमंत्री जी को वहाँ जाना चाहिए, प्रधानमंत्री जी को इधर जाना चाहिए, प्रधानमंत्री जी को विदेशों की पड़ी हुई है।
जी। जी।
हम टिप्पा टिप्पणी सुनते थे और सुनने में कहीं ना कहीं उसके थोड़ी सी हाँ भी हाँ मिला देते होंगे, पर आखिर में उस प्रधानमंत्री जी का पता तब लगा जब 370 धारा हटाई, जब दुनिया का एक भी कंट्री जो है पाकिस्तान से खड़ा नहीं हुआ, हिंदुस्तान के साथ खड़ा हुआ।
सुनते थे। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तब जाके पता चला कि ये विदेशी टूर जो था प्रधानमंत्री जी का, यही था कि जब भी 370 धारा हटाएं, दुनिया का कोई भी देश पाकिस्तान का समर्थन ना करे, यूनाइटेड नेशन ना करे।
विदेश दौरे का मायने क्या होता है? जी।
वो रिजल्ट हमें मिला।
बिल्कुल।
हमारी डिफेंस पॉलिसी बिल्कुल कमजोर थी।
जी।
आज दुनिया से टैंक, दुनिया से प्लेन, दुनिया से राफेल, कई चीज़ें ऐसी।
बिल्कुल।
जंग देखो, जंग बहुत बुरी चीज़ है, जंग करना अच्छी चीज़ नहीं, चाहे पाकिस्तान हो, हम हो, कोई हो।
बिल्कुल। जी। जी। जी, जी, जी।
मरती तो मानवता है ना, मरता तो इनोसेंट आदमी है ना, जिसका कोई जंग लेना देना नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल, सबका परिवार है।
जब बम चलेगा तो कोई भी उसकी लपेट में है, जंग अच्छी बात नहीं है।
जी।
पर अपनी सीमाओं की रक्षा के लिए आपने देखा होगा चाइना, क्या कभी सुन सकते हैं ये बात कि चाइना दुनिया में इतना बड़ा देश माना जाता है, उससे सारी दुनिया उसके ऊपर निगाह रखती है, उसके कमज़ोर महसूस करती है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
हिंदुस्तान इतना पावरफुल मुल्क बना दिया। पहले के सरकारों की गलतियों से वहां पे हमारी कितनी जमीन चाइना ले गया।
बिल्कुल।
आज सिर्फ चार या पांच किलोमीटर का फासला होगा, उस जमीन के लिए हम लड़ रहे हैं। वे मातृभूमि का आधा इंच हिस्सा हम चाइना में नहीं जाने देंगे।
लड़ रहे थे।
और चाइना के एक गुरतेज सिंह निकला, मौत का कफन बांधा, बंदूक हाथ में नहीं थी, निकाली और पच्चीस चीनियों को ठोक ठोक के मारा, बोले सोने हाल करके, सत श्री अकाल करके, भारत माता की जय।
बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
ठीक, ये स्थिति में आज भारत खड़ा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर आज भारत इस स्थिति में डिफेंस उस पॉलिसी को अगर नरेंद्र मोदी जी ने ना मजबूत किया होता तो आज हम कहाँ होते। आप तालिबान का आप देख लो, अफगानिस्तान का हाल देख लो।
जी, बिल्कुल, अफ़गानिस्तान, तालिबान देखा हमने।
नहीं, हम बचपन में सुना करते थे। एक होते थे पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह, कहते थे शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह, उनकी फौज के जरनैल सिंह सरदार हरि सिंह नलवा जी।
जी। जी।
ठीक, उस वक्त कादर काबल कंधार अफगानिस्तान तक हिंदुस्तान का राज था महाराजा रणजीत सिंह का।
जी।
ठीक, माएँ कहती थी उस वक्त बच्चों को, जो बच्चे सोते नहीं, बच्चे सो जा नलुआ आ गया, बच्चे सो जा नलुआ आ गया, बच्चा सो जाता था।
जी, जी।
इतना बड़ा राज हिंदुस्तान का महाराजा रणजीत सिंह का था।
जी।
ठीक, आज हम देखते हैं कि उस वक्त कितने जुल्म मंदिरों के ऊपर, गुरुद्वारों के ऊपर हुए होंगे।
जी।
जो तालिबानी आज कहते हैं या तो सिखी धर्म को छोड़ दो, मुसलमान बन जाओ, नहीं तो इस देश से जाना पड़ेगा, नहीं तो कत्लेआम कर देंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल, यही हो रहा है सर।
कहाँ है खालिस्तानी आज? खालिस्तानियों को सवाल पूछना, कहाँ है आपकी जबान?
गुरु ग्रंथ साहब को आप काबुल में बचा नहीं सके, आके गोलियाँ चला दी, विराजमान 25 सिख भाइयों को, बहनों को, माओ को, बच्चों को शहीद कर दिया गया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप चले जाइए पाकिस्तान के अंदर, मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, गुरुद्वारों को तोड़ा जा रहा है, ननकाना साहब का अपमान कर रहे हैं काफिर।
जी। जी। जी।
कहाँ हो आप? गुरु ग्रंथ साहब की पाठ करने वाले, वो वहाँ के ग्रंथी की बेटियों को किडनैप किया जा रहा है, उठाया जा रहा है। कहाँ हो आप खालिस्तानियों? एक रक्षक हमें मिला है नरेंद्र मोदी।
जी।
मैं फिर कहूँ, मेरा बीजेपी से तल्लक नहीं, प्रथम राष्ट्र जिसने काबुल कंधार से सिख समुदायों को उसी वक्त प्लेन से लेके आया इधर।
बिल्कुल। जी, जी, जी।
ठीक, ये आज हिंदुस्तान की डिफेंस पॉलिसी, आपने फॉरेन पॉलिसी की बात की, मैंने डिफेंस की भी कर दी।
बिल्कुल। जी। जी, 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 बिल्कुल।
ये हमारे डिफेंस पॉलिसी और हमारी फॉरेन पॉलिसी है कि हम दूसरे देशों के साथ अपने संबंधों को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।
बना रखे। जी।
और कहते हैं ना, जो बातें आपने कही, दुश्मनों के सितम का खौफ नहीं, अपनों की वफा से डरते हैं।
बिल्कुल।
दुश्मन हमारे से डर चुका है, दुश्मन सिर झुका चुका है, दुश्मन को पता है एक गोली चलेगी, टैंकों के टैंके इनको तबाह करके रख देंगे।
जी। बिल्कुल, पर अपनों से कैसे बचें?
सत्तर सत्तर हजार अफगानी है ना ये तलबानी, इनको दो मिनट में उड़ा के रख देंगे, पर लड़ना हमारा काम नहीं।
जी, बिल्कुल।
पर हिंदुस्तान में जो तलबानी बैठे हैं, ये टिकैत तलबानी, क्रिकेट का मैच हारा जाता है तो कहता जी पाकिस्तान की सपोर्ट कर देता है, खालिस्तान के नारे बकते हैं, हम आपके साथ हैं, तिरंगे झंडे का अपमान होता है, हम आपके साथ हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
वाई?
सिर्फ़ एक नरेंद्र मोदी को झुकाने के लिए और उनसे एक एक रिवेंज लेने के लिए, वो पसंद नहीं है इसलिए देश पसंद नहीं है।
देखो जी, मेरी मेरी मुझे इतना पता है, जो मैं ना तो मैं कभी मिला हूँ, ना मिलने की इच्छा है मुझे, है ना।
जी।
हमने जो शरीर दिया है, हमारे जवानों ने इतनी कुर्बानी दी है, शहादतें दी हैं, किस लिए दी है? देश के लिए दी। अगर आज देखो जवानों की अगर हालत देखें, आज से सात साल पहले का इतिहास देखें, क्या मिलता था जवानों को?
जी, बिल्कुल, बुलेट ना एक बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं, एक जूता नहीं।
शहीद हो जाता था पचास हज़ार।
बिल्कुल।
हमने पाँच पाँच लाख कारगिल के युद्ध में हमने शुरू किया था, विज्ञान भवन में फंक्शन करके सरकार कितने देती थी? पच्चीस हज़ार। पाँच लाख इसलिए उस वक्त दिया था, पैसे नहीं दिए थे सरकारों को जगाने के लिए। आज किस स्थिति में हम हैं, हमारा जवान कोई शहीद ना हो, बहन का सुहाग ना उजड़े, बच्चा यतीम ना हो, खून की नदियां ना बहे। आज अगर कोई जवान शहीद होता है, एक करोड़ सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, एक करोड़ स्टेट गवर्नमेंट देती है, बच्चों की शादियां भी कराती है और बच्चों को नौकरी भी देती है और घर भी देती है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बहुत परिवर्तन आ गया सर।
कहीं की स्टेट में होना, अब शिवराज चौहान मध्य प्रदेश के हैं, अब कहूँगा कहेंगे ये बीजेपी की बात करता है, जो किया किया।
बिल्कुल। जी।
अब शिव चौहान शिवराज चौहान ने बच्चों को शादी, फ्लैट, जमीन, पैसा एक करोड़, सेंटर अगर दो करोड़ मिल जाता है, पेंशन अगर उसकी अलग आती रहेगी, उसके बच्चों को तो कोई फिक्र नहीं।
बिल्कुल। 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 बिल्कुल।
किसने किया ये? उस योद्धे ने किया। कैसे ना तारीफ करूं मैं उसकी?
बिल्कुल।
आए कोई माई का लाल आए मेरे से बहस करे, उसके काम के ऊपर बहस करें।
बिल्कुल।
राजनीति जो एक व्यक्ति अपनी सोच के ऊपर काम कर रहा है और हम बड़े बड़े चैनलों के अंदर डिबेट पे आके गाली गलोच देने हौसला तो देना नहीं, गाली गलोच ही करना शुरू कर देते।
बिल्कुल। जी।
क्या भारत माता इनको माफ़ करेगी? इनका मकसद एक ही है, वोट, सत्ता, कुर्सी, बस।
जी। सर वहीं पे जहाँ पे बात आती है बड़े-बड़े चैनल्स डिबेट की, तो हमने इन बड़े-बड़े चैनल्स में अभी बॉलीवुड का भी आजकल बहुत ज़्यादा नाम है। किस तरीके से नारकोटिक्स डिपार्टमेंट बॉलीवुड पे काम कर रही है, क्योंकि कोने-कोने में आज के वक्त में ड्रग्स और चरस, पूरा चरस संलिप्त हो चुका है बॉलीवुड में। इस पर प्रकाश डालिए सर, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? लेकिन वहीं पे महाराष्ट्र गवर्नमेंट पूरी तरीके से सपोर्ट कर रही है।
देखो एक, देखो दो दो चीज़ें मैं बताऊँ। एक है टेररिज्म, पंजाब में था टेररिज्म, पाकिस्तान का मुँह तोड़ के जवाब दिया, छत्तीस हज़ार बेगुनाहों का खून हुआ, उन्नीस हज़ार हिंदू भाई शहीद हुए, बीच में पुलिस के जवान शहीद हुए, सीआरपी, पंजाब पुलिस, फौज, बहुत कुछ हुआ, बड़ी लड़ाई लड़ी।
जी। जी। जी।
पता नहीं था ये पंजाब हिंदुस्तान का हिस्सा रहेगा या नहीं रहेगा, पंजाब हिंदुस्तान से टूट जाएगा। पर सबने, सब पॉलिटिकल पार्टी, अकेली कांग्रेस नहीं, अकेली बीजेपी नहीं, जिसमें कांग्रेस भी थी, बीजेपी भी थी, सीपीएम भी थी, सीपीआई भी थी और आरएसएस के कई कार्यकर्ता जो सुबह पीटी परेड करते थे वंदे मातरम, उनको गोलियों का निशाना बना दिया जाता था।
जी। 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 जी।
ठीक, अब जब वो लड़ाई पाकिस्तान हार गया, जैसे कश्मीर में लड़ाई हारी, इनोसेंट लोगों को मारना शुरू कर दिया, पाकिस्तान के पास एक रास्ता बचा, नार्को टेररिज्म।
जी।
पंजाब की जवानी,
बिल्कुल।
पंजाब का जो जवान सबसे बड़ा फौज में पहले खड़ा होता था, जैसे गुरतेज सिंह था, 25 चाइनीज को मारा उसने, पंजाब का जवान जिसको कहते हैं, नौजवान।
जी, जी। बिल्कुल।
इसने कहा पंजाब की जवानी को आप बर्बाद करो, ये उठ ही ना पाए, पंजाब में खालिस्तान बन जाए, पंजाब हिंदुस्तान से टूट जाए, पंजाब का मिशन हमारा फेल हुआ।
बिल्कुल।
क्या किया उन्होंने? नार्को टेररिज्म फैला के हमारी पंजाब की जवानी तबाह कर दी।
बिल्कुल।
हमारा यूथ, उनके माँ बाप जमीनों को बेच बेच करके अपने बच्चों को कहाँ भेज दिया?
ड्रग्स में डूब गया।
कनाडा, अमेरिका, पता नहीं क्या क्या बेचारे मेहनत मजदूरी करते होंगे, मजबूरी में चले गए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
सरकारें उसको कंट्रोल नहीं कर पाई, कई सरकारें आई, किसी ने कंट्रोल नहीं किया, कुर्सी सत्ता के नशे में, पैसे के नशे में घूमते रहे, टेररिज्म खत्म कर लिया गोलियों बम्बों का, पर नार्को टेररिज्म को खत्म नहीं कर पाए।
नहीं किया। बिल्कुल। बिल्कुल।
अब ये नार्को टेररिज्म पंजाब से चलता चलता दिल्ली, मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार, अब पूरे देश के कोने कोने में फैल गया, जिसका सबसे बड़ा हब बन गया नार्को टेररिज्म का, वो है बॉम्बे, वो है महाराष्ट्र।
बिल्कुल। फैल गया। बिल्कुल।
पूरा महाराष्ट्र नहीं करूंगा, बॉम्बे।
जी।
ठीक, दाऊद इब्राहिम का आज जब से नरेंद्र मोदी जी आए, टीवी के अंदर कभी भी उसका चर्चा का विषय नहीं बना होगा, नहीं तो जितने भी बड़े बड़े चैनल वाले दाऊद इब्राहिम के नाम के हिंदुस्तान के लोगों को डराते थे, सब बड़े बड़े चैनल वाले, इनके मैं चैलेंज करके कहता हूं, आप उसको उकसाते थे, अरे दाऊद आ गया, दाऊद आ गया।
बना ही नहीं, नहीं बना। जी, जी। बिल्कुल। जी।
अब दाऊद अपनी जान बचाता फिरता, मोदी आ गया, मोदी आ गया, पता नहीं कहां से हमला करके मार देंगे।
बिल्कुल।
चैनल वालों को मेरा चैलेंज बताए कोई, क्या दाऊद की न्यूज सुनी?
जी, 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 बिल्कुल।
अब दाऊद इब्राहिम ने वही काम किया जो पंजाब में पाकिस्तान आईएसआई ने किया कि बॉम्बे के अंदर टेररिज्म, नार्को टेररिज्म फैलाओ।
जी। जी।
और नार्को टेररिज्म कहां से आ रहा है? पंजाब से भी आ रहा है, पंजाब से कम है, जितने भी बॉर्डर हैं वहां से कई जगह से, सबसे ज्यादा कश्मीर से आ रहा है, जहां से नदियां बहती हैं, वहां से पैकेट फेंकते हैं, वहां से उठाते हैं, फिर श्रीनगर से पूरे देश में कोने कोने में घूमता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जब नार्को टेररिज्म हिंदुस्तान के हर नौजवान के अंदर चले जाएगा तो बताओ देश को कैसे बचाएंगे, देश की सुरक्षा कैसे करेंगे, देश में फौज के जवान कैसे बनेंगे, देश में वो मौत का कफन बांध करके पुलिस की वर्दी और सीआरपी की वर्दी और फौज की वर्दी कैसे पहनेंगे? मेरा आपसे सवाल है। फिट होंगे तो तभी बंदूक पकड़ेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये दाऊद इब्राहिम के पीछे आईएसआई, उन्होंने नार्को टेररिज्म फैलाना शुरू कर दिया।
जी, जी।
सरकार बीजेपी की हो या सरकार शिवसेना की हो या सरकार एनसीपी की हो, जहां नर, नार्को टेररिज्म का सवाल आ जाए, मैं मैं बताऊं ना, नार्को टेररिज्म का सवाल आ जाए,
जी। तो सरकार का बचाव भी तो है सर इसके लिए। जी।
फटाफट पकड़ने वालों की,
जी।
जो पकड़ता है उसके पीछे खड़े हो जाते हैं, किसको हटाओ,
जी। हम्म।
ये गलत लोगों को कर रहे हैं। अरे नार्को टेररिज्म मेरे ऊपर या आपके ऊपर किसी को हम कहेंगे भैया हम हाजिर हैं पकड़ो, हम हाजिर हैं, हमारी जो इंटेरोगेशन करनी कर लो।
बिल्कुल।
नार्को टेररिज्म उस टेररिज्म से भी ज़्यादा खतरनाक है। माँ बाप बच्चों को पैदा करते हैं, बच्चा तैयार होता है, बच्चों को पढ़ाते हैं, अपने खून पसीने की कमाई लगाते हैं, और बच्चा जब 18-19 साल का, 20 साल का, तो वो नार्को टेररिज्म की तरफ चले जाता है।
जी, जी।
तो ये क्या मानवता का नुकसान नहीं है?
जी।
क्या मानवता को मारा नहीं जा रहा? उसके लिए, मानवता को बचाने के लिए मंत्री लोग
बिल्कुल।
ड्रग बेचने वाले के साथ खड़े होंगे या ड्रग को समाप्त करने वाले नार्को टेररिज्म के खिलाफ लड़ने वाले ऑफिसर, मुझे नाम नहीं पता, हाँ वानखेड़े, उस, उसको, उसको कहेंगे हम पकड़ेंगे, वो इनको पकड़ेगा और ये अपने अधिकारी लगाएंगे जिनको कहेंगे इसको पकड़ो, इसकी इंटेरोगेशन करो, इसको डिमोरलाइज करो, इसको मेंटली टॉर्चर करो, इसके ऊपर पॉलिटिकल टेररिज्म फैलाओ, ये कमजोर हो जाए और उसके बाद तुम्हें बॉम्बे का कमिश्नर लगा देंगे, तुम्हें अच्छी पोस्टिंग दे देंगे, तुम भी कमाई करो और हमें भी देना।
समीर वानखेड़े। जी। जी। जी, जी। बिल्कुल। वही हो रहा है सर। जी। जी। बिल्कुल। जी।
और जैसे वहां का होम मिनिस्टर था ना देशमुख, होम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर भी भागा हुआ महाराष्ट्र का, और पुलिस कमिश्नर भी भागा हुआ महाराष्ट्र का।
जी, जी। बिल्कुल। हमने देखा ये चीज़, बिल्कुल।
वाह वाह वाह, हे भगवान, कहाँ हो आप?
परमवीर सिंह भी गए, अनिल देशमुख जी भी गए। बिल्कुल।
दुनिया को जानकारी मिलनी चाहिए। कमिश्नर भी भागा हुआ और होम मिनिस्टर भी भागा हुआ।
जी।
होम मिनिस्टर कमिश्नर को कहता है, मुझे जहां जहां होटलों में ड्रग चलती वहां से माल इकट्ठा करके दो, साल के एक महीने का सौ करोड़ चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
और वो कहता जी मैं इतना नहीं कर सकता, मैं पचास दे दूंगा, पच्चीस दे दूंगा।
बिल्कुल।
उसने उसके खिलाफ आवाज उठाई, उसने उसके खिलाफ किया।
जी।
इसको कहते पॉलिटिकल टेररिज्म, इसको कहते राजनीति गुलामी।
आतंकवाद।
एक आज़ादी वो थी, भगत सिंह कौन सी आज़ादी चाहते थे पता है आपको? भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव आज़ादी चाहते थे कि एक ऐसा भारत जाए, ऐसा भारत मिले, गरीब हो अमीर हो आम आदमी उसको इंसाफ मिले, उसको आज़ादी कहते।
बिल्कुल।
भगत सिंह ने आज़ादी दे दी, जलियांवाला बाग के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों ने आज़ादी दे दी। मेरा आपसे सवाल है, मैं आपसे शाम तक बहस कर सकता हूं, क्या मुल्क आज़ाद है?
जी। जी।
हम सरकार में हैं, मैं चीफ मिनिस्टर हूं, मैं मंत्री हूं, मैं जो कहूंगा वो अफसर को करना होगा, अधिकारी को, आईपीएस आईएएस को करना होगा, वो करता है। तो आज़ादी करी, भगत सिंह की आज़ादी कहाँ चली गई?
बिल्कुल। बिल्कुल।
भगत सिंह फांसी के फंदे को चूमने का वक्त इसलिए तो रोते थे, इसलिए तो आंखों में आंसू थे, इसलिए तो वहां माँ पूछती थी भगत सिंह तू क्यों रो पड़ा मौत को देख के? और भगत सिंह ने ये कहा था, माँ मेरी आंसू जो हैं वो फांसी के फंदे को देख के नहीं है, मुझे एक तस्वीर नजर आती, तेईस साल की उम्र, वो फरिश्ता था, भगत सिंह नहीं था, भगवान का भेजा फरिश्ता था।
जी।
तेईस साल की उम्र क्या होती, बच्चा होता कि ना माँ मेरी मेरी आंखों में आंसू इसलिए हैं, ये गोरे अंग्रेजों से भारत आज़ाद हो जाएगा। ये महाराष्ट्र के जो नेता है ना, अभी मदद कर रहे हैं नार्को टेररिज्म की, इन काले अंग्रेजों के हाथों में आ जाएगा।
बिल्कुल।
इसको कहते पॉलिटिकल टेररिज्म, इसको कहते राजनीतिक गुलामी। मैं देश के लोगों को बताना चाहता हूं, हम आजाद नहीं हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हम पहले अंग्रेजों के गुलाम थे, अब सत्ता और कुर्सी में बैठे हुए पॉलिटिशियन के गुलाम है। मेरा चैलेंज है हिंदुस्तान के दुनिया में बैठे हुए किसी हिंदुस्तानी से मेरे से बहस कर ले, मैं बताऊंगा राजनीतिक आतंकवाद क्या होता है और राजनीति गुलामी क्या होती है।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर। एक आखिरी सवाल पूछूंगी, अभी उत्तर प्रदेश में जो चुनाव होने वाले हैं, विधानसभा चुनाव, इसमें आपका क्या अनुमान है कि जो सिख कम्युनिटी, जो बहुत ये सुनने में आया है कि किसान आंदोलन जो हो रहे हैं उसकी वजह से एक सिख कम्युनिटी जो है वो बहुत नाराज़ है बीजेपी से।
देखो जी मेरा देखो जी मैं ना मेरा चुनाव से कोई मतलब नहीं, ना हिंदू ना सिख ना मुसलमान ना ईसाई, ये मेरा मैटर नहीं है।
जी, क्या लगता है चुनाव में? जी। जी। जी, जी, जी। जी।
इसके ऊपर मैं क्या करूँगा, हम सब एक हैं, कौन किसको वोट देता है नहीं देता है, कौन बनता है नहीं बनता है, मैं मेरा इससे कोई लेना देना है।
जी। जी, जी, जी।
मेरा जो मकसद है वो देश है।
जी। जी।
मैं इलेक्शन और वोट इस चक्कर में मैं नहीं जाता।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने अपना समय दिया।
जी।
तो अभी आपने हमें BITTA साहब की सारी बातें सुनी, किस तरीके से सारे सवालों का जवाब दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया, और ये सारी चीज़ें आपको शेयर करनी है। एक एक कमेंट आपको बताना है मुझे कि आपको किस विषय के कौन से सवाल की सारी चीज़ें समझ में आई है। देश हित, राष्ट्र हित सर्वोपरि, जो हमेशा से मैं कहते आई हूँ।